आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा एक ऐसा क्रोम एक्सटेंशन जो आपके अमेजॉन बिजनेस को ग्रो करने में काफ़ी हेल्प करेगा, फिर चाहे वो Product Research हो, keyword mining हो, reverse ASIN लुकअप हो या index checker और भी बहुत कुछ। मेरा नाम है सौरभ, आप देख रहे हैं Amazing Marketer. Let's learn something new today. इस गूगल क्रोम एक्सटेंशन का नाम है SellerSprite एंड इसके काफ़ी सारे फीचर्स फ्री हैं, बट अगर आप मेरी तरह डेटा से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं एंड डीप इंसाइट्स निकालना चाहते हैं then आप इसे परचेज भी कर सकते हैं। और ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि AMAZING MARKETER आपके लिए डिस्काउंट ना लाए, तो AMMA30 code use करके आप फ्लैट 30% डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप पर और दिखाता हूं इस क्रोम एक्सटेंशन को कैसे यूज करना है स्टेप बाय स्टेप। और हाँ, वो लाइक बटन दबा देना। तो सबसे पहले आपको SellerSprite Amazon research tool के क्रोम एक्सटेंशन को इंस्टॉल करने के लिए गूगल क्रोम एक्सटेंशन की वेबसाइट पे जाना है, क्रोम वेब स्टोर पे, और इस एक्सटेंशन को इंस्टॉल कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है जिससे आपको आसानी हो, कुछ कंफ्यूजन ना हो, आप सीधे जाके उस लिंक पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। हम ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुके हैं इसलिए हमें रिमूव फ्रॉम क्रोम आ रहा है। And once you have installed the tool, उसके बाद आपको अमेजॉन डॉट इन पे जाना है। हम इंडियन मार्केट प्लेस पे ही यूज़ करेंगे इस एक्सटेंशन को। एंड यहाँ पे हम कोई प्रोडक्ट सर्च करेंगे तो मैं सर्च करता हूँ vegetable chopper and hit enter. उसके बाद ऑब्वियसली अमेज़ॉन हमें प्रोडक्ट सर्च रिजल्ट पेज दिखाएगा जहाँ पे बहुत सारे चॉपर आ जाएंगे, जितने भी चॉपर हैं वो सब आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं पेज लोड हो रहा है और इस एक्सटेंशन की वजह से इस पेज पे काफ़ी सारा एडिशनल डेटा भी आना शुरू हो गया है। तो आप देखोगे यहाँ पे SellerSprite का लोगो आ रहा है, वेजिटेबल चॉपर है, अमेजॉन ब्रांड एनालिटिक्स रैंक आ रही है, ABA rank, monthly searches आ रहा है एंड कुछ बटन्स आ रहे हैं जिनको हम अभी देखेंगे। एंड इसके बाद जब आप नीचे आते हैं तो जो अमेजॉन इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करता है जैसे title, limited time deal, price, इसके अलावा जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन ये जो क्रोम एक्सटेंशन है वो हमें प्रोवाइड करता है वो नीचे आ रही है। लाइक होम एंड किचन में रैंक क्या है, किचन टूल्स में क्या रैंक है एंड एडिशनल इन्फॉर्मेशन। बट अभी हम क्रोम एक्सटेंशन को एक्सटेंसिवली यूज़ करना समझेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना है, जो SellerSprite का ये आइकन आ रहा है इस पर आप जैसे ही होवर करेंगे तो ऐसे तीन चार ऑप्शन आ जाएंगे, product research, reverse ASIN, keyword mining, index checker and my list. ये सारे फीचर्स हम आज देखेंगे। तो what I I am going to do is मैं Product Research पे क्लिक करता हूँ क्योंकि मुझे इस वेजिटेबल चॉपर से रिलेटेड जितना भी डेटा है वो एनालाइज करना है। तो देखते हैं, ये टूल थोड़ा सा टाइम लेगा Round about one to two minutes depending upon कितने प्रोडक्ट इसने लोड किए हैं। एंड उसके बाद जो ओवरऑल डेटा आएगा उसको आ, हम देखते हैं कैसे यूज़ कर सकते हैं, कितना बेनिफिशियल है हमारे लिए अगर हम एज अ सेलर इस प्रोडक्ट को सेल करना चाहते हैं या कॉम्पिटिशन वगैरह को देखना चाहते हैं, ठीक है। तो अभी आप देखोगे यहाँ पे बहुत सारा डेटा आ चुका है। तो इस डेटा को हम एक वन बाय वन करके समझते हैं। तो सबसे पहले आप देखोगे Product Research वाले पेज पे हम लोग हैं। तो इस पेज पे आप देखोगे एसिन कितने हैं, 65 एसिन्स हैं जो नीचे हमें डेटा आ रहा है, ठीक है। तो हम नीचे इसको क्रॉस चेक करेंगे तो आप यहाँ पे देखोगे बिल्कुल बॉटम में आ रहा है 65 रिजल्ट्स हैज बीन लोडेड। इतने रिजल्ट्स इस पेज पे लोड कर लिए हैं इस, uh, इस टूल ने। आप चाहो तो जब आप नीचे जाओगे, अगर इसके साइड में जो बटन है लोड मोर, अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो लेट सपोज मैं क्लिक कर देता हूँ आपको दिखाने के लिए, तो आप देखोगे ये रिफ्रेश होने लगा है और ये फर्दर और डेटा आपको दे देगा और भी टूल। अब आप देखोगे रिजल्ट आ चुके हैं, 126 रिजल्ट्स हो चुके हैं। तो बेसिकली अभी 126 एसिन्स को एनालाइज कर रहा है, ठीक है। और I always recommend कि आप कम से कम कम से कम 100 एसिन्स तो लें to do a good analysis. तो एसिन्स हमारे 126 हो चुके हैं। इसके बाद आप देखेंगे साइड में है मंथली यूनिट सोल्ड, कितने यूनिट्स मंथली सोल्ड हो रहे हैं। तो आप देखोगे इक्कीस हज़ार, साढ़े इक्कीस हज़ार यूनिट्स मंथली सोल्ड हो रहे हैं, जिसमें average unit sold is triple two, दो सौ बाईस, ठीक है। रेवेन्यू कितना है? रेवेन्यू है बहत्तर लाख सत्तावन हज़ार, ठीक है। Average revenue seventy two thousand five hundred seventy nine. B S R आप देख रहे हो यहाँ पे मूव हो रही है बहुत तेज़ी से, क्योंकि टूल रियल टाइम पे इस चीज़ को कैलकुलेट कर रहा है, बेस्ट सेलर रैंक कितनी ऊपर नीचे हो रही है। तो आप देखोगे ये ओवरऑल एक टाइप से एक एवरेज बी एस आर निकाला गया है, तो इसलिए इतना बड़ा दिख रहा है, ठीक है। इसके बाद एवरेज प्राइस जो इस प्रोडक्ट का है, अगर आप एवरेज देखें कोई 500 का बेच रहा है, कोई 1000 का बेच रहा है, तो एवरेज प्राइस जो निकल के आता है that is three ninety rupees. Average rating, overall rating की जो एवरेज रेटिंग है वो आ रही है 3.8। एंड अगर in combination of all the ratings अगर हम देखें तो दस हज़ार सात सौ बावन दिखा रहा है, ठीक है। और लिस्टिंग की एज कितनी है, कितने साल से ये प्रोडक्ट बिक रहा है, इन ये लिस्ट जब हुए थे तब कितना टाइम हो चुका है, दैट इज 2 ईयर्स, ठीक है। इसके बाद एक एनालाइज का बटन आता है। इस एनालाइज बटन को आप जैसे ही क्लिक करते हो तो ये डेटा आया है सामने, यही आता है। लेकिन इसका फ़ायदा क्या है या इसका यूज़ क्या है वो मैं भी आपको बता देता हूँ कि इस बटन को भी आप कैसे फर्दर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए एक बार हम ऊपर चलते हैं तो ऊपर आप यहाँ पे देखोगे फिल्टर्स का बटन है। जब आप इस पर क्लिक करते हो तो इस तरीके के फिल्टर्स खुल जाते हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पे चाहते हो कि मेरे को वो वाले खाली ऐसे चाहिए जिनमें 30 दिन में 100 यूनिट्स मिनिमम सोल्ड हो रही हो, ऐसा कोई चॉपर चाहिए, तो आप यहाँ पे 100 लिख सकते हैं, ठीक है। मैक्सिमम भी लिख सकते हैं, मिनिमम भी लिख सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारे पैरामीटर्स हैं जो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, लाइक रेवेन्यू वाइज कि अगर मेरे को ऐसा प्रोडक्ट चाहिए या इन्हीं में से कौन सी ऐसी कंपनी है जो मिनिमम तीस दिन के अंदर एक लाख का बिजनेस करिए, उसका मिनिमम रेवेन्यू वन लाख है। बेस्ट सेलर रैंक आपकी वन हो, टू हो, वन टू टेन हो, वन टू हंड्रेड हो, इस तरीके से। अगर आपको प्राइस की रेंज लेनी है, रेटिंग्स की रेंज लेनी है एंड सो ऑन, तो बहुत सारे फिल्टर्स हैं। उसके बाद आप सिंपली सेव क्लिक करेंगे एंड उसके बाद जैसे आप सेव क्लिक करते हैं तो उसके बाद ये चेंज हो जाता है data and you can play जैसे भी आप खेलना चाहते हैं फिल्टर्स के, जैसे भी आप चाहते हैं आपके अकॉर्डिंग हो वो चीज़ें, तो इस तरीके से हम कर देते हैं। तो मैं अभी इसको ज़ीरो ही कर देता हूँ, डेटा यहाँ से हटा देते हैं, तो दैट इज़ बेस्ट. तो अभी मैं डेटा के साथ छेड़छाड़ नहीं कर रहा हूँ, तो ये चीज़ है। इसके साइड में आप देखोगे तो कस्टमाइज कॉलम्स का भी ऑप्शन आ रहा है। तो कस्टमाइज कॉलम्स क्या करते हैं, तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें आपके सामने आ रही है, ठीक है। ये कॉलम्स कहाँ पे है मैं फिर से दिखा देता हूँ एक बार। ये कॉलम्स यहाँ पे हैं, brand, category, B S R, price, rating, number of rating. So these are the columns. अब अगर आपको लगता है कि आ, कुछ कॉलम ऐसे हैं जो मेरे मतलब के नहीं है, तो लेट्स सपोज आपको बी एस आर नहीं चाहिए, best seller rank which is a important factor, लेकिन आपको मान लेते नहीं चाहिए, आपने उसको अनचेक कर दिया एंड सेव कर दीजिए, ठीक है। अब आप देखोगे यहाँ पे बी एस आर आ रहा था लेकिन वो रिमूव हो चुका है, ठीक है। But obviously we need B S R, so I am again going to select it and save it, ठीक है। तो आप देखोगे बी एस आर वापस आ गया। ऐसे पैरामीटर जो आपको लगते हैं इंपॉर्टेंट नहीं है एक पर्टिकुलर एनालिसिस के लिए जो आप करने की कोशिश कर रहे हैं, और जो एडिशनल पैरामीटर हैं वो आपके लिए डिस्ट्रैक्शन क्रिएट कर रहे हैं या मतलब आपके काम के नहीं है, तो आप इस तरह इन कॉलम्स को कस्टमाइज करके इनको हटा सकते हैं। ग्रेट। तो अब आप देखेंगे यहाँ पे व्यू बाय आ रहा है। ये बहुत शॉर्ट फॉर्म में एक्रोनियम्स में आ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखी हुई हैं, मैं आपको बता देता हूँ। तो S P is sponsored product. तो स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट ये यहाँ पे ये बता रहा है कि किन किन हमने वो एसिन्स भी सिलेक्ट किए हुए हैं जो स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट एड्स रन कर रहे हैं। तो आप देखोगे इनालसा में एसपी का आइकन आ रहा है, तो ये स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट रन कर रहा है, ठीक है। तो जिस जिसके आगे ये एसपी का आइकन है वो रन कर रहा है। अब यहीं पे मैं देखूँ नीचे, आप देखेंगे ओवर यहाँ पे पिजन पॉलीप्रोपिलीन मिनी चॉपर में एसपी का आइकन नहीं है, तो ये स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट एड रन नहीं कर रहे, ठीक है। इसके बाद है AC which is Amazon choice badge. तो किस किस प्रोडक्ट को अमेजॉन चॉइस बैज मिला हुआ है, उसके आगे ये ब्लैक कलर का जो आइकन है एसी, ये सबको मिला हुआ है। तो जिसके पास अमेजॉन चॉइस बैज नहीं होगा उसमें आइकन नहीं आएगा। तो ये देखते हैं यहाँ पे अमीराज, अमीराज ये जो प्रोडक्ट है इसमें एसी आइकन नहीं है, इसके नीचे गणेश का भी है चॉपर, इसमें भी नहीं है। तो these two are the products that does not have Amazon choice badge. तो इस तरीके से let's say limited time deal L T D, limited time deal आपने देखा होगा बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जहाँ पे लिमिटेड टाइम डील का ऑफर रन हो रहा होता है, तो ये आइकन भी उनके आगे आता है। इसके बाद होता है ए प्लस कंटेंट, किस किस लिस्टिंग में किस किस एसिन में ए प्लस कंटेंट बना हुआ है। इसके बाद आता है वीडियो इंट्रोडक्शन, किस किस लिस्टिंग ने अपने वीडियोस ऐड किए हुए हैं। तो आप देखोगे ग्रीन कलर का आइकन आ रहा है जिन जिन ने वीडियोस ऐड करे हुए हैं।
ए प्लस का भी आइकन आ रहा है जिन जिन्होंने यहाँ पे ऐड किया हुआ है, ठीक है। इसके बाद आता है S B S B sponsor brand ad. तो बहुत हर कोई ब्रांड एड्स रन नहीं करता है, तो लेकिन it's a very good technique to market your product and to create a big brand in the market. तो एस बी कौन कौन रन कर रहा है उसके आगे एस बी का लोगो आता है, इनालसा कर रहा है, इनालसा के दूसरे प्रोडक्ट पे भी है, तीसरे पे भी है। एंड उसके बाद आप देखोगे स्पॉन्सर ब्रांड का जो आइकन है वो नहीं आ रहा है। The next is B S which is best seller. तो हमने बेस्ट सेलर जितने भी एसिन्स हैं उनको भी इंक्लूड किया है। एंड uh, इसके बाद ए बी एस है, ए प्लस ब्रांड स्टोरी, जिन्होंने अपने प्रोडक्ट में ऐड करी हुई है वो वाले products. S V B sponsor brand videos, अगर किसी ने वीडियो ऐड रन किए हुए हैं। एंड नो बैजेस, वो प्रोडक्ट जिनके ऊपर बैजेस नहीं है, क्योंकि अभी हम क्या स्टडी करने जा रहे हैं, अभी हम ये स्टडी करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो सारे प्रोडक्ट्स जो पे कुछ भी है, चाहे वो ब्रांड एड्स रन कर रहे हैं, वो बेस्ट सेलर हैं या नहीं हैं, आ, क्या उनके पास अमेजॉन चॉइस बैज है कि नहीं है, लिमिटेड टाइम डील ऑफर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो it's like like, हमें सब कुछ एनालाइज करना है to get best out of it. तो इसके बाद आप चाहो तो इन बॉक्सेस को अनचेक कर सकते हैं तो वो हट जाते हैं, एंड उसके बाद आप एनालाइज बटन पर क्लिक करके ये डेटा रिफ्रेश कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमें सारे प्रोडक्ट्स आ चुके हैं लेफ्ट साइड में। इसके बाद आप देखोगे यहाँ पे ब्रांड आ रहा है, सबसे पहले किस ब्रांड का प्रोडक्ट है, तो इनालसा हो गया, Butterfly, Pigeon, Wonder Chef and this. Category कौन कौन सी है, होम एंड किचन में ही है क्योंकि हमने उस कैटेगरी का ही प्रोडक्ट सेलेक्ट किया है, वेजिटेबल चॉपर। तो नेक्स्ट is B S R. तो बी एस आर इज़ जो यहाँ पे दिख रही है जैसे ट्वेल्व फोर्टी नाइन। तो अगर ये बेस्ट सेलर रैंक आपको दिख रही है, ये उसी टाइम दिख रही है रियल टाइम जब आ, जिस दिन आप ये टूल को रन कर रहे हैं, जिस एक्सटेंशन को ये रन कर रहे हैं। तो अगर मैं आज वीडियो बना रहा हूँ तो ये आज की डेट पे ही मुझे real time best seller rank दिखा रहा है। आप इस नंबर पे क्लिक करके फर्दर डिटेल भी देख सकते हैं बी एस आर की। तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो नया विंडो पॉपअप हो जाता है एंड आप उसमें फर्दर डिटेल देख सकते हो कि आ, हमारा एसिन नंबर क्या है, बी एस आर कितना है, प्राइस कितना है, नंबर ऑफ रेटिंग्स कितनी है, पास्ट थर्टी डे में जो रेटिंग वेलोसिटी है, मतलब कितने यूनिट्स सोल्ड हुए हैं, किस रेट से सोल्ड हुए हैं, किस परसेंटेज से सोल्ड हुए हैं, वो भी आपको दिख जाता है। Forty nine point eight one percent and two sixty seven unit sold हुए हैं। लॉन्च डेट क्या थी इस प्रोडक्ट की, दो हज़ार अठारह में लॉन्च हुआ था। ब्लू कलर में जो हमें ग्राफ दिख रहा है that is B S R best seller rank, जो कि होम एंड किचन में है। एंड वहीं पे जो ऑरेंज कलर की लाइन दिख रही है that is best seller rank in mini food processor and choppers, ठीक है। तो जिस भी कैटेगरी में ये प्रोडक्ट है उस हिसाब से आपको रैंक दे देता है, ठीक है। इसको क्लोज करते हैं। आप चाहो तो इसको डेटा को भी डाउनलोड कर सकते हो। आप ये देखोगे एक्सेल में डेटा आ जाता है इस आइकन पे क्लिक करते ही, and we simply close it and इसके बाद नेक्स्ट फील्ड पे चलते हैं। तो next field is about price, कि प्राइस क्या है इस प्रोडक्ट का। इसमें इन्होंने इनालसा ने सिक्सटीन नाइन्टी नाइन पे सेल कर रहे हैं, तो इस पर भी आप क्लिक करके फर्दर डिटेल निकाल सकते हैं। तो आप देखेंगे ऊपर वही इन्फॉर्मेशन आ गई है एंड इसके बाद आपको चार्ट आ गया है कि किस डेट पे प्राइस ऊपर गया, किस डेट पे नीचे गया। तो आप इस तरीके से सेलर की स्ट्रैटेजी भी फिगर आउट कर सकते हैं कि वो क्या प्राइसिंग स्ट्रैटेजी यूज़ कर रहा है।
कि कौन से महीने में वो अपने प्राइस बढ़ा रहा है या किस डेट पे बढ़ा रहा है। एंड यहाँ पे आप एक चीज़ और ध्यान से नोटिस कर सकते हैं अपने कॉम्पिटिटर के केस में कि लेट सपोज कोई फेस्टिवल आ रहा है, तो मान लीजिए कि दिवाली आ रही है, तब आप उसको फर्दर ट्रैक कर सकते हैं कि क्या दिवाली पे उसने प्राइस गिराए हैं या बढ़ाए हैं। तो इस तरीके से कैसे आप यूज़ कर सकते हैं इस टूल को अपने कॉम्पिटिटर के प्राइसिंग स्ट्रैटेजी को समझने के लिए। इसके बाद है रेटिंग एवरेज। रेटिंग एवरेज में आप देखेंगे फोर पॉइंट फोर है एंड इसको बी रेटिंग मिली हुई है। ये जो रेटिंग का जो सोर्स है ए बी सी वगैरह, ये फेक स्पॉट एक रिव्यू वेबसाइट है, उसके हेल्प से इस टूल ने इस पे बनाया है। वहाँ से ये ए पी आईज पुल करते हैं एंड उसके बेसिस पे ये जज करते हैं कि जो नंबर ऑफ कमेंट्स हैं वो कितने रियल हैं कितने फेक हैं। तो अगर आप लोगों को फेक स्पॉट पे कोई वीडियो चाहिए कि उस टूल को कैसे यूज़ करना है या वो टूल कैसे काम करता है, just let me know in comments. आप मुझे कमेंट में लिख के भेज दीजिए कि आपको फेक स्पॉट पे वीडियो चाहिए and I will create that. Okay, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं four point four, four point and सब। अब ये प्रोडक्ट है वंडरशेफ क्लासिक का, जिसकी रेटिंग ए है। आप देखोगे बाकी सब बी बी है, ए है। तो दिस इज अ थिंग. हालांकि उसकी रेटिंग ओवरऑल रेटिंग 3.9 है, बट नो डाउट उसकी फेक स्पॉट मतलब ओरिजिनल रिव्यूज़ के कंपैरिजन में जो फेक रिव्यूज़ काफ़ी सेलर्स करवाते हैं, तो उस रिस्पेक्ट में ये बहुत ही जेन्युइन प्रोडक्ट है। जो उसके रिव्यूज़ है वो बहुत जेन्युइन है। Okay, the next is number of ratings. कितनी रेटिंग्स हैं, तो इस पर भी आप क्लिक करते हैं तो आपको रेटिंग्स मिल जाते हैं। तो ब्लू कलर में जो चार्ट दिख रहा है आपको that is number of ratings, और जो ऑरेंज कलर में दिख रहा है दैट इज रेटिंग एवरेज। तो आप देखेंगे कि प्रोडक्ट लॉन्च जब हुआ था उससे धीरे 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 आपके number of ratings and reviews increase हो जाते हैं। तो मैं बस यहाँ पे एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि बहुत सारे सेलर्स डेस्परेट हो जाते हैं अपने प्रोडक्ट्स लॉन्च के बाद कि बस हमारे प्रोडक्ट पे किसी तरह जल्दी से जल्दी रिव्यूज़ और रेटिंग्स आ जाए। एंड इस चक्कर में क्या करते हैं, वो थोड़े से अनएथिकल स्टेप उठाते हैं एंड अपने अकाउंट को सस्पेंड कर लेते हैं और अमेजॉन बिजनेस वो फिर आगे कर नहीं पाते उन्हीं डिटेल्स के साथ। तो आई हाईली रिकमेंड कि कभी भी डेस्परेशन शो नहीं करना है या रिव्यूज़ के पीछे नहीं भागना है। एंड विद टाइम सब चीज़ें हो जाती हैं। अगर आप सही तरीके से पेशेंस के साथ चीज़ें करेंगे, सही पॉलिसीज़ को फॉलो करेंगे, रेगुलेशंस को फॉलो करेंगे, आप आराम से एक सक्सेसफुल अमेजॉन सेलर बन सकते हैं। ठीक है, तो डेस्परेशन शो मत करना और फेक रिव्यूज़ के चक्कर में मत पड़ना। This is my very recommended advice to all of you. Okay, तो नंबर ऑफ रेटिंग्स के बाद न्यू रेटिंग्स कितनी है, तो न्यू रेटिंग्स पिछले 30 दिनों में, 30 डेज में कितने रेटिंग्स मिले हैं, कितने रेटिंग्स एंड रिव्यूज आए हैं, तो इस तरीके से ये चीज़ है। ठीक है, ओके। इसके बाद रेटिंग रेट, रेटिंग रेट क्या है कि number of ratings divided by unit sold. तो कितनी यूनिट्स बिकने पे, कितने प्रोडक्ट बिकने पे कितने रेटिंग्स आ रहे हैं, तो इस तरीके से रेटिंग वेलोसिटी निकाली जाती है। तो this is that number and इस पे भी आप क्लिक करके वो ग्राफ समझ सकते हैं। तो ब्लू लाइन यहाँ पे डिफाइन कर रही है कि रेटिंग इंक्रीज, कितनी रेटिंग बढ़ रही है, एंड रेटिंग वेलोसिटी कितनी तेजी से बढ़ रही है, वो ऑरेंज कलर में दिखाया हुआ है। ठीक है, Okay, let's close it. And इसके बाद आता है हमारा यूनिट सोल्ड। तो यूनिट सोल्ड आ रही है हमारी, अगर डेली यूनिट सोल्ड देखें तो नौ यूनिट पर डे बिक रही हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको फर्दर डिटेल मिल जाते हैं। तो this is the overall unit sold chart, ठीक है। तो आप देखोगे जो ऑरेंज कलर में है that is your sales, कि इतने सेल हो रही है, एंड uh, जो ग्रीन कलर में है that is your revenue. तो अगर मैं सबसे हाई पे वाले बार चार्ट को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करूँ तो आप देखोगे इसमें सेल्स आ रही है हमारी तीन सौ अस्सी और रेवेन्यू बना है हमारा six lakh forty nine thousand nine hundred seventy nine rupees, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हैं। तो अभी जो आपको यहाँ पे डेटा दिख रहा है वो मंथ वाइज दिख रहा है, एंड अगर आप इसको ईयर वाइज देखना चाहते हैं तो सिंपली इनेबल दिस बटन. तो अब आप यहाँ पे देखोगे कि आपके ईयर वाइज डेटा आ गया कि दो हज़ार बाईस में अगर बात की जाए जून में तो दो सौ चालीस हमारे सेल हुई थी, और दो हज़ार तेईस में अगर देखें उसी ड्यूरेशन में उसी मंथ में तो तीन सौ अस्सी हुई है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस डेटा को स्टडी कर सकते हैं। एंड लेट्स क्लोज इट और आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट इज रेवेन्यू. तो अभी आप देखोगे ये जो फर्स्ट प्रोडक्ट है हमारा ये साढ़े चार लाख के करीब ये रेवेन्यू जनरेट कर रहा है लास्ट थर्टी डेज में। तो ये मंथली आपके कितना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है ये वो चीज़ है, ठीक है। ग्रॉस मार्जिन नाइन्टी नाइन परसेंट। तो अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो आपको ये कैलकुलेटर खुल जाता है एफ बी ए का, एंड ये इसने अपने हिसाब से ये जो लिस्टिंग प्राइस है, शिपिंग प्राइस है, इस तरीके की वैल्यूज़ फीड कर दी हैं। रेफरल फीस कितनी लग रही है, अगर एफ बी ए में हो तो एफ बी ए की फ़ीस कितनी लग रही है, तो उस तरीके से ये प्रॉफिट मार्जिन आपको कैलकुलेट करके दिखा देता है। हाउएवर आई ऑलवेज रिकमेंड, क्योंकि यहाँ पे इस इन कैलकुलेटर्स में ना मैंने देखा है बहुत सारे लोग कुछ मिस्टेक्स करते हैं। जैसे क्या है कि लिस्टिंग प्राइस सिक्सटीन नाइन्टी नाइन है, ठीक है, कंज्यूमर शिपिंग, शिपिंग का चार्ज यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, ठीक है। तो अगर आप खुद से शिप कर रहे हैं या एफ बी ए की कुछ फीस जा रही है जहाँ पे शिपिंग का कुछ है, अब जैसे यहाँ पे एफ बी ए की फीस जा रही है तेरह रुपये, तो ऑब्वियसली मैं शिपिंग पे कुछ नहीं डालूंगा, वो ज़ीरो ही ठीक है। लेकिन अगर आप ईजी शिप कर रहे हैं तो ऑब्वियसली आप यहाँ पे कुछ फ़ी पे कर रहे होंगे अपने थर्ड पार्टी कोरियर सर्विस को, जिससे वो प्रोडक्ट कस्टमर को जा रहा होगा। तो लेट सपोज आप सेवेंटी रुपीज़ पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे वो फी मेंशन करिए just to calculate the things, ठीक है। मार्केटिंग कॉस्ट, अब इसने जो अज्यूम किया है वहाँ पे मार्केटिंग कॉस्ट जीरो है। अब हो सकता है आप एड्स रन कर रहे हो, आप हंड्रेड रुपीज़ पर डे का एड रन कर रहे हो मान लो, हालांकि हंड्रेड रुपीज़ पर डे में कुछ होगा नहीं, बट मान लेते हैं हाइपोथेटिकली फॉर एन एग्जाम्पल, तो आपको यहाँ पे पीपीसी कॉस्ट डालनी पड़ेगी, ठीक है। तो इन कैलकुलेटर्स का यूज़ करिए, these calculators are good, but बिल्कुल बाय डिफॉल्ट मैकेनिज्म पे यूज़ करेंगे तो वो आपको कभी भी करेक्ट पिक्चर नहीं देगा कि एग्जैक्टली आपके बिजनेस में क्या हो रहा है। एंड मैंने देखा है ये गड़बड़ ऑलमोस्ट हर नया सेलर करता है। सो आई हाईली रिकमेंड अमेज़ॉन बिजनेस शुरू करने से पहले अपने प्रॉफिट मार्जिन ढंग से कैलकुलेट करें, उनको ढंग से समझें एंड उसके बाद ही आगे मूव ऑन करें, ठीक है। ओके, the next is F B A. Obviously F B A की फ़ीस कितनी लग रही है, तो हमने कैलकुलेटर खोल के भी देखा था तो तेरह रुपये के अराउंड इसने दिखाया था। तो इस तरीके से आ, ये फ़ी दिख रही है और ये पर यूनिट फ़ी है, तो एक प्रोडक्ट पे ये तेरह रुपये लग रही है, ठीक है। तो लिस्टिंग, आ, इसके बाद हमारा है लिस्टिंग डेट, तो किस डेट पे लिस्टिंग हुई थी, फर्स्ट लिस्टिंग, तो आप देखोगे ये लगभग पाँच साल चार महीनों पहले ये लिस्ट हुआ था। इसके बाद वेरिएशंस कितने हैं, वेरिएशंस आपको भी पता है कि किसी प्रोडक्ट के मल्टीपल साइजेस होते हैं, कलर होते हैं, तो चॉपर के केस में साइजेस ही होते हैं, कभी चार सौ एम एल, पाँच सौ एम एल, नौ सौ एम एल, बारह सौ एम एल, तो इस तरीके के जो भी साइजेस हैं, तो इनालसा के तीन होंगे, इसलिए तीन वेरिएशन आ रहे हैं। Number of sellers which is very important कि कितने नंबर ऑफ सेलर्स इस प्रोडक्ट को बेच रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे दो सेलर्स हैं एंड आप इस नंबर पे जब क्लिक करते हैं तो आपको एक पेज खुल जाएगा उस प्रोडक्ट का एंड वहाँ पे आपको दोनों सेलर्स जो हैं वो आपको वहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि कौन-कौन इस प्रोडक्ट को बेच रहा है। ओके ग्रेट, इसको बंद कर देते हैं and going back to the the next is fulfilment method कि लोग कैसे अपना प्रोडक्ट बेच रहे हैं कस्टमर्स को। तो आप देखोगे ज़्यादा तो लोग एफ बी ए यूज़ कर रहे हैं। नीचे चल के देखते हैं तो आप देखोगे पिजन का जो चॉपर है उसमें एफ बी एम भी हो रहा है, मर्चेंट फुलफिलमेंट भी हो रहा है, ठीक है। और आप इसमें देखोगे चौबीस का नंबर आ रहा है, मतलब ट्वेंटी फोर सेलर्स ऐसे हैं जो ये प्रोडक्ट बेच रहे हैं। तो इस तरीके से ये पूरा Product Research है, ठीक है। तो Product Extension का यूज़ करके आप पूरे तरीके से इस Product Research को समझ सकते हैं, सारा डेटा एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं एंड do the things. इसके बाद आप नीचे अगर देखेंगे, मैं जल्दी से छोटे-छोटे जो टैब्स हैं वो आपको समझा देता हूँ आगे बढ़ने से पहले। तो रिफ्रेश is something कि अगर आपने डेटा में कुछ चेंज किया है या आ, कुछ फिल्टर सेलेक्ट किए हैं और आप इसको रिफ्रेश करके भी डेटा रिफ्रेश कर सकते हैं। एक्सपोर्ट बटन का सिंपल सा मतलब है वो डेटा आपको एक्सेल में एक्सपोर्ट करके दे देगा। एक्सपोर्ट सेल्स से मतलब है सिर्फ आपको सेल्स का डेटा जो है वो एक्सपोर्ट करके देगा। Reverse ASIN, अगर आप Reverse ASIN से रिलेटेड कुछ आ, सर्च करना चाहते हैं, कुछ समझना चाहते हैं किसी एसिन के बारे में, तो इसको अभी हम डिटेल में देखेंगे, वही हमारा नेक्स्ट स्टेप है। ट्रैफिक कंपेयर, अगर आप ट्रैफिक कंपेयर करना चाहते हैं या प्रोडक्ट्स के बीच में कि ट्रैफिक कैसे, कहाँ से आ रहा है, क्या आ रहा है। कॉपी, अगर आप यहाँ पे ये जैसे मान लीजिए आपने सारे प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लिए हैं तो आप यहाँ पे कॉपी करेंगे तो इससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो कॉपी हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आ, कोई एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट ही कॉपी करना है तो वो आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है my list. My list is something कि जहाँ पे आप किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट को फॉलो करना चाहते हैं, ट्रैक करना चाहते हैं, तो उसमें इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करके आप माई लिस्ट में ऐड कर सकते हैं, ठीक है। Load more, I have already told you कि आप मिनिमम हंड्रेड का लो, तो अभी वन ट्वेंटी सिक्स रिजल्ट्स पे हम काम कर रहे हैं तो वो आ रहे हैं। अगर मैं लोड मोर पे क्लिक कर देता हूँ तो और रिजल्ट्स इसमें इंक्लूड हो जाएंगे, but hundred is more than enough, need not to add more, क्योंकि डेटा बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो आपके लिए कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ सकती है। बट हाँ, if you are an experience seller, अगर आपको लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा डेटा हैंडल कर सकता हूँ या मेरे को कुछ और डीप डाउन जाना है टू फिगर आउट कि शायद कुछ ऐसा है जो बाकी सेलर्स नहीं कर रहे हैं। तो it's always good to analyse the data. तो अब हम देखते हैं कि हमारा इस एक्सटेंशन का नेक्स्ट फीचर है Reverse ASIN. तो हम उस पर क्लिक करते हैं एंड अभी आप देखेंगे यहाँ पे कोई भी डेटा नहीं है, तो इस डेटा को फेच कराने के लिए हमें कोई एसिन देना पड़ेगा सिस्टम को, सो that वो उसके बारे में जितनी भी डिटेल है वो बता पाए। तो इसके लिए हमने पिजन का चॉपर खोला हुआ है और आपको एसिन कॉपी करना है। तो एसिन कॉपी करने का पहला तरीका तो यही है कि आप यूआरएल से कॉपी कर लें, एंड नहीं तो दूसरा तरीका ये होता है जो मैंने बहुत बार बताया है, आपको सिंपली प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन में जाना है किसी भी प्रोडक्ट के एंड वहाँ पे एसिन नंबर दिया होता है। आप ये देखेंगे यहाँ पे एसिन नंबर दिया हुआ है, ठीक है। इसको ले आके आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे इस एसिन को एंड सर्च बटन पे क्लिक कर देंगे। तो it will take one to two minute to populate the entire data. तो हमारा डेटा आ चुका है, तो इसको एनालाइज करते हैं। तो आप देखोगे Reverse ASIN में क्या होता है, मैंने आपको एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। तो Reverse ASIN में हम क्या करते हैं, हम बेसिकली अपने कॉम्पिटिटर का एसिन निकालते हैं, यूज़ करते हैं ये फिगर आउट करने के लिए कि वो किन किन कीवर्ड्स पर रैंक कर रहा है, ठीक है। तो अभी हमने क्या किया है कि लेट सपोज हमें पिजन का जो चॉपर है वो किन किन कीवर्ड्स पे रैंक कर रहा है या उससे रिलेटेड जो भी थोड़े बहुत प्रोडक्ट्स है वो कैसे रैंक कर रहे हैं, किन प्रोडक्ट्स पे रैंक कर रहे हैं। तो आप देखोगे सिक्स वन फाइव फिल्टर कीवर्ड्स, इतने कीवर्ड्स निकाल लिए हैं इस टूल ने कि ये सारे रेलिवेंट कीवर्ड्स हैं जिन पे ये रैंक कर रहा है, ठीक है। तो आप देखोगे कि पहला आइटम है kitchen accessories item, highly searched item है, ठीक है। क्लिक शेयर यहाँ पे पता चल रहा है कि परसेंटेज ऑफ क्लिक्स कितने, कितने परसेंट लोग क्लिक कर रहे हैं, ठीक है। एंड सेकंड लाइन में आपको बता रहा है वीकली इंप्रेशंस कितने हैं, ठीक है। तो मतलब 26% लोग इस कीवर्ड को सर्च करने के बाद पिजन का जो चॉपर है उस पर क्लिक कर रहे हैं। सैंतीस हजार लोग देख रहे हैं इस प्रोडक्ट को वीकली बेसिस पे, ठीक है। तो इस तरीके से ये डेटा आप एनालाइज कर सकते हैं। मतलब, मतलब इट्स लाइक का मतलब बहुत ही तगड़ा फिगर है ये और बहुत ही तगड़ी चीज़ है जिसको आप समझ सकते हैं। मतलब this is like, like kind of a bomb kind of a thing जिससे आप अपने प्रोडक्ट को रैंक हाई कर सकते हैं। कीवर्ड टाइप क्या है, हाईली सर्च्ड है, हाईली सर्च्ड है। Vegetable chopper S P AdWords. The good part about this extension और दिस टूल इज, जो आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, ये सर्च के साथ साथ आपको ऐड का भी डेटा देता है। तो ऐड का डेटा आप देखोगे कि ऑर्गेनिक में हंड्रेड परसेंट है, एड्स पे zero point zero one zero zero percent है। Distribution, the percentage of traffic organic में कितना डिवीजन है और पेड में कितना डिवीजन है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं vegetable chopper is a good example. तो देखोगे इस कीवर्ड के ऊपर, इस प्रोडक्ट पे 47 परसेंट ऐसा ट्रैफिक है जो ऑर्गेनिक है, ठीक है। 52 परसेंट ट्रैफिक ऐसा है जो एड से थ्रू जा रहा है। तो इस तरीके से आप फिगर आउट कर सकते हैं कि कौन से कीवर्ड्स है जो आपको हेल्प करेंगे ऑर्गेनिक रैंक होने में और कौन से ऐसे कीवर्ड्स हैं जिनको आपको एक्चुअली अपने एड कैंपेन्स में ऐड करना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप सारे डेटा देख सकते हैं। Okay, the next is organic rank. Exact rank क्या है आपकी, तो यहाँ पे थोड़ा सा ग्रे आउट है लेकिन इसको देखते हैं। तो आप वेजिटेबल चॉपर पे देखोगे रैंक फाइव है, अंडर 99 भी अगर लिखा आता है कहीं पे कि वेजिटेबल चॉपर अंडर 99 तो आप देखोगे रैंक 14 है। तो ईयर टिल डेट आपको रैंक मिल जाएगी 21 is to forty one का जो रेशियो है, एंड टुडे जो दिख रहा है वो ten is to thirty nine का है, ठीक है, ऑर्गेनिक एंड पेड के according. The next is sponsored product rank. अगर यहाँ पे रैंक आ रही है तो अभी सब ज़्यादातर प्रोडक्ट्स में नहीं दिख रही है, तो यहाँ पे वेजिटेबल चॉपर में ही सेकंड दिख रही है, तो this is a thing. Next is Amazon brand analytics rank. तो ये वो रैंक होती है जो आपकी एक पर्टिकुलर टाइम में कितनी पॉपुलैरिटी है उस सर्च टर्म के बेसिस पे, ठीक है। तो 84 है यहाँ पे, 601 है, 696 है, तो this is a very good rank. और ब्रांड एनालिटिक्स खुद अमेजॉन का एक टूल है एंड इसकी वजह से अगर आपको कोई डेटा मिल रहा है तो it's it is very accurate, क्योंकि वो अमेजॉन का खुद का डेटा है, तो ऑब्वियसली ये रैंक बहुत मैटर करती है। तो आप इस पे, इस नंबर पे क्लिक करके भी देख सकते हैं कि 696 की जो वेजिटेबल चॉपर की अमेजॉन ब्रांड एनालिटिक्स रैंक है वो क्या है। तो आप देखोगे यहाँ पे आपको एक चार्ट आ गया है जिसमें जो ऑरेंज कलर के बार्स हैं that is searches, number of searches क्या है। जो ब्लू कलर की लाइन आपको दिख रही है that is your unit sold, कितने यूनिट्स बिके हैं। जो ग्रीन कलर की आपको लाइन यहाँ पे दिख रही है that is your purchase rate, and उसके बाद जो आपको नीचे ब्लू कलर की लाइन दिख रही है वो है A B A rank, Amazon brand analytics rank. तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जब हम ओवर करते हैं तो सारा डेटा आ जाता है कि 2023 के तीसरे महीने में मार्च में तो बेसिकली क्या था, सर्चेस कितनी हुई, year over year on year search growth कितने परसेंट हुई। तो इस तरीके से you can analyse the data. The next is monthly searches. Monthly searches कितनी हो रही हैं इस प्रोडक्ट की। तो अभी हम क्या करेंगे, हमने ए बी ए रैंक के जिस तरीके से नंबर पे क्लिक किया था उसी तरीके से हम पचपन हज़ार दो सौ तेईस जो सर्च ट्रेंड ग्राफ है या जो मंथली सर्चेस हैं इन पे क्लिक करेंगे एंड इस तरीके से आपको वो सारा डेटा निकल आएगा। तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ सारे जो लेजेंड्स हैं या सारे जो फिगर्स हैं, ये डेटा है, क्या कलर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो सेम वही चीज़ है और ये आपको हेल्प करेगा to analyse the monthly search pattern. तो अभी तक आपको क्या क्या समझ आया? आपको देखो ये समझ आ गया कि ऑर्गेनिक रैंक मिल गई मेरे को इस एक्सटेंशन से, स्पॉन्सर प्रोडक्ट रैंक मिल गई, ए बी ए रैंक मिल गई। अब है एक S P R. S P R क्या है? SellerSprite रैंक। ये एक्सटेंशन खुद एक रैंक देता है। तो एस पी आर रैंक कैसे होती है? एस पी आर रैंक का मतलब ये होता है कि लास्ट एट डेज में इस कीवर्ड पे ये जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट है इतनी बार बिकना चाहिए कि कम से कम जिस पेज पे लिस्ट है उस पेज में ये हाफ पेज से ऊपर आ जाए। ठीक है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है बट बहुत ही सिंपल है।
लास्ट एट दिन की ड्यूरेशन में इस कीवर्ड पे, लेट सपोज वेजिटेबल चॉपर पे, ठीक है, कितनी बार ये प्रोडक्ट किसी ने सर्च किया। लेट सपोज मैंने सर्च किया वेजिटेबल चॉपर और मेरे साथ ऐसे ही कुछ और लोगों ने सर्च किया, तो आठ दिनों के अंदर जितने भी लोगों ने इसको सर्च किया है उस सर्च के बाद इस प्रोडक्ट को परचेज कर लिया गया एंड उस परचेज की वजह से जो मेरी रैंकिंग ऊपर गई, अगर मैंने वो हाफ ऑफ द पेज को तोड़ के first half of the page में आ गया हूँ, second half of the page से, इसका मतलब मेरी वो S P R rank calculate हो रही है, ठीक है। तो इसके बाद आगे चलते हैं, यूनिट सोल्ड, कितने नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड हुए हैं इस कीवर्ड की वजह से, तो आप देखोगे यहाँ पे 662 हुए हैं, लेकिन किचन एक्सेसरीज आइटम जो टॉप पे है उसको आप देखोगे 1203 बार सोल्ड हुआ है इस कीवर्ड की वजह से। नेक्स्ट is product. Product का यहाँ पे ये मतलब है कि अगर इस कीवर्ड को सर्च किया गया है तो कितने नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स अमेजॉन ने वहाँ पे शोकेस किए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हो कि कॉम्पिटिशन कितना है, किन किन प्रोडक्ट्स पे ये कीवर्ड यूज हो रहा है। तो दिस इज अनदर इनसाइट जो आप यूज कर सकते हैं। तो ठीक है, तो मेरे वीडियो को पूरा देखा करिए क्योंकि वो आ, सिर्फ नॉर्मल वॉक थ्रू नहीं होता, मैं उसी में जो ये गोल्डन इनसाइट्स होते हैं, जो अमेजिंग इनसाइट्स होते हैं, वो आपको उन्हीं में मिलते हैं, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखें एंड सब्सक्राइब कर लेना, आप ही का भला है। Okay, the next is DSR. DSR का क्या मतलब होता है? डीएसआर का मतलब है डिमांड सप्लाई रेशियो। फॉर्मूला बहुत ही सिंपल होता है, search volume divided by search result, ठीक है। तो सर्च वॉल्यूम क्या है? डिमांड, और सर्च रिजल्ट क्या है? सप्लाई। तो इस तरीके से ये रेशियो कैलकुलेट किया जाता है। The next is sponsored ASIN. ऐसे कौन से एसिन्स हैं जिन पे एड्स रन हो रहे हैं, ठीक है, और जो फर्स्ट थ्री पेजेस पे रिजल्ट्स में आ रहे हैं, फर्स्ट थ्री पेजेस पे जो सर्च रिजल्ट्स हैं वहाँ पे आ रहे हैं। तो इन कीवर्ड्स पे आ, अगर आ, कोई एड्स रन कर रहा है तो इस तरीके से यहाँ पे ये जो स्पॉन्सर प्रोडक्ट हैं इतने एसिन्स हैं जिन पे इस तरीके कीवर्ड यूज होके उन पे एड्स रन हो रहे हैं। थोड़ा सा स्क्रॉल राइट में करते हैं तो आप देखोगे कुछ डेटा और खुल गया है। The next is click concentration. तो क्लिक कंसंट्रेशन में आप देखोगे दो डेटा आ रहे हैं, 10.8% और 11%। तो 10.8% जो ऊपर ब्लू कलर का फिगर है वो आ रहा है जो टॉप थ्री एसिन्स हैं उनका सम टोटल करके, ठीक है। और जो नीचे ग्रे आउट में जो डेटा आ रहा है दैट इज 11%, वो आ रहा है जो लो टॉप थ्री एसिन्स है उनका कैलकुलेशन करके। तो आप इस 10.8% पे क्लिक करेंगे तो देखते हैं क्या खुलता है। तो इस तरीके से आपको ट्रेंड आ जाता है। तो आपको दिखेगा जो ग्रीन कलर में आ रहा है that is your click concentration, और जो ऑरेंज कलर में आ रहा है that is your conversion rate. तो कितने क्लिक्स हुए, कितने कन्वर्ट हो रहे हैं, इस तरीके से ये चीज़ें आप फिगर आउट कर सकते हैं। The next is PPC bid. PPC bid का मतलब बहुत क्लियर है, पे पर क्लिक बिड कितना चल रहा है उस पर्टिकुलर कीवर्ड का। तो आप देखोगे अगर हम किचन एक्सेसरीज आइटम की बात करें तो उसकी जो बिडिंग है दैट इज 7.92%, ठीक है। तो उस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो आपको वो ट्रेंड भी दिखा देगा कि कब हाई हुआ है कब लो हुआ है। तो आप देखोगे जो ग्रीन कलर का है that is your suggested bid, ठीक है, मिनिमम कितना जा रहा है वो ब्लू कलर में दिखाया गया है और मैक्सिमम कितना गया है वो आपका ऑरेंज कलर में। तो यहाँ पे देखो ब्यूटी क्या है, यहाँ पे जो गोल्डन इनसाइट है या जो अमेजिंग इनसाइट है वो क्या है। अमेजिंग इनसाइट ये है कि लेट सपोज आपने एक कीवर्ड फिगर आउट कर लिया है जिसके हाई सर्च वॉल्यूम है और लो कॉम्पिटिशन है, बट आपको ये समझ नहीं आ रहा है कि मैं बिड कितना करूँ, तो इस टूल की हेल्प से आप बिड फिगर आउट कर सकते हो। हालांकि आपको कैंपेन्स में भी ये डेटा मिलता है, अमेजॉन पीपीसी कैंपेन्स के टाइम पे भी सजेस्टेड बिड मिल जाते हैं, बट नो डाउट ये थोड़ा सा ज़्यादा आपको ट्रेंड दिखा रहा है, ज़्यादा बेटर तरीके से दिखा रहा है, तो you can utilize this. And इस तरीके से आपको दिख जाता है कि बाकी कॉम्पिटिटर्स इस कीवर्ड पे ज़्यादा पैसा नहीं लगा रहे हैं, तो you can utilise it. तो it's up to you कि आप कैसे अपने कॉम्पिटिटर को बीट करेंगे। The next is A C T. A C T is like search kind of a thing जो आपको हेल्प करता है। तो लेट सपोज आपको जो किचन एक्सेसरीज आइटम है वो अमेजोन पे सर्च करना है, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपली इस ए का जो लोगो है, मतलब जो अमेजोन का लोगो है ए, उस पर आप क्लिक कर देंगे एंड उसके बाद ये आपको वो पेज खोल के दे देगा and this page will open कि इस किचन एक्सेसरीज आइटम्स के लिए ये सारे प्रोडक्ट्स वहाँ पे आपको दिखाई दे जाएंगे। ठीक है, अब ये तो हो गया अमेजोन, लेकिन अगर आपको गूगल ट्रेंड देखना है, ठीक है, गूगल ट्रेंड एक अमेजिंग टूल है एंड uh, इसके बारे में भी मैंने कुछ वीडियोस में बताया हुआ है। तो ये क्या करता है, ये किसी भी दुनिया की किसी भी प्रोडक्ट, सर्विस या कीवर्ड, बेसिकली कीवर्ड का ट्रेंड बताता है। तो अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे ये यहीं पे ट्रेंड आपको खोल के दिखा देगा गूगल का। तो ये ट्रेंड हमारा आ चुका है। तो आप देखोगे किचन एक्सेसरीज आइटम्स का इस तरीके से ट्रेंड फ्लक्चुएट हुआ है पिछले तीन सालों में। तो अगर आप मान लीजिए एक साल का डेटा एनालाइज करना चाहते हैं तो you simply click on one year और इस तरीके से आपको डेटा आ जाएगा कि कब अप जा रहा है, कब डाउन जा रहा है। तो इस तरीके से आपको दिख जाएगा कि कौन से महीने में अप एंड डाउन है, कितना सर्च वॉल्यूम है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको वेब सर्च के बजाय शॉपिंग सर्च देखना है कि गूगल शॉपिंग सर्च पे क्या इंपैक्ट चल रहा है इन कीवर्ड्स का, तो आपको इस तरीके से ये डेटा दिखेगा। हालांकि I would always recommend कि आप गूगल वेब सर्च पे ही रहने दें, क्योंकि this is the most search platform. मैं ये कहूँगा शॉपिंग सर्च पे जाके स्पेसिफिकली कोई सर्च नहीं करता है, सब गूगल पे ही करता है, तो स्टिक टू दिस ओनली. तो इस तरीके से आप reverse ASIN का जो फीचर है SellerSprite क्रोम एक्सटेंशन का, वो आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, I hope आपको मज़ा आया होगा ये फीचर समझने में। तो समझ आने में अगर मज़ा आया है तो नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं जो कि है keyword mining. ठीक है, और उससे पहले वीडियो को लाइक कर दो। Okay, the next is keyword mining. Keyword mining पे क्लिक करते हैं। तो keyword mining में अभी आप देखोगे बहुत सारा डेटा आ गया है। तो डेटा क्यों आ गया? क्योंकि हम वेजिटेबल चॉपर को एनालाइज कर रहे थे। तो आप देखोगे यहाँ पे अपने प्रोडक्ट का नाम डाल सकते हैं आप यहाँ पे कि आप क्या बेच रहे हैं। लेट सपोज शूज़ बेच रहे हैं, वाटर बॉटल बेच रहे हैं, तो आप यहाँ पे डालेंगे एंड उसके अकॉर्डिंग जो भी रेलिवेंट कीवर्ड्स हैं वो ये टूल आपको निकाल के दे देगा। ठीक है, तो अभी हम वेजिटेबल चॉपर की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे वेजिटेबल चॉपर लिखा हुआ है सर्च बार में एंड डेटा हमारा पॉपुलेट हो चुका है। तो अब आप ये देखोगे वेजिटेबल चॉपर आ रहा है, इसके आगे आप देखोगे यहाँ पे अमेजॉन चॉइस बैच भी आया हुआ है। ठीक है, चॉपर पे भी एसी है, अमेजॉन चॉइस बैच। तो इस तरीके से ये सारे कीवर्ड्स हमारे लेफ्ट की तरफ आ चुके हैं। ठीक है, तो 50 रिजल्ट्स आए हुए हैं, आप नीचे देखोगे लोड मोर करके आप और भी रिजल्ट्स निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से बेसिकली जितने भी रेलिवेंट कीवर्ड्स हैं वो आपको मिल जाते हैं।
लेकिन अब फर्दर देखते हैं कि क्या इसमें से अब कीवर्ड्स तो बहुत सारे हैं, कीवर्ड्स की तो कोई लिमिट नहीं है, ठीक है, उसमें से भी हमें फिल्टर आउट करने होते हैं कि जो हमारे प्रोडक्ट के लिए भी रेलिवेंट हो और जिनके सर्च वॉल्यूम हाई हो और वो कॉम्पिटिशन कम। तो सबसे पहले है रेलिवेंसी। रेलिवेंसी से मतलब ये है कि आपका कीवर्ड आपके प्रोडक्ट से कितना ज़्यादा क्लोजली अटैच्ड है, कितना ज़्यादा रेलिवेंट है, कितना ज़्यादा उस प्रोडक्ट को जस्टिफाई कर रहा है। तो vegetable chopper keyword vegetable chopper के लिए सबसे एक्यूरेट है, इसलिए हंड्रेड है। वहीं पे अगर हम नीचे आए चॉपर फॉर किचन, राइट, तो इसको 89 दिया गया है। तो जैसे अब जैसे अनियन चॉपर है, अनियन चॉपर इज 83। अब ये थोड़ी है कि मैंने चॉपर लिया तो मैं अनियन ही चॉप करूंगा, मैं उसमें हो सकता है चिलीज चॉप कर लूँ, टमाटो चॉप कर लूँ, तो there are n number of things, right. तो इसलिए इस कीवर्ड की जो रेलिवेंसी है वो रिलेटिवली कम है। ए बी ए रैंक जैसे बताया, अमेजॉन ब्रांड एनालिटिक्स रैंक इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए कितनी है, 658। तो आप इस पर भी क्लिक करके चार्ट ओपन हो जाएगा and you can see the all the details. और ये चार्ट अभी मैंने पहले भी दिखाया था आपको, ठीक है, ये सेम चार्ट है। Next is monthly searches, already देख चुके हैं Product Research के जब हमने फीचर एक्सप्लोर किया था। सिमिलरली एसपीआर भी हम एक्सप्लोर कर चुके हैं। तो next is title density. Title density से मतलब ये है कि number of products on page one जिनके टाइटल्स में ये कीवर्ड है, ठीक है। फिर से बता देता हूँ, आराम से समझने की कोशिश करिए। ये कीवर्ड जिस जिस प्रोडक्ट के टाइटल में है और वो सभी प्रोडक्ट्स अगर पेज वन पे आ रहे हैं, दैट इज टाइटल डेंसिटी, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखोगे वेजिटेबल चॉपर 16 पे है, चॉपर 50 में आए, तो इस तरीके से ये नंबर्स दिए गए हैं। Okay, the next is unit sold, कितने यूनिट्स बिक रहे हैं एक मंथ में, और नीचे जो परसेंटेज दिया है दैट इज your purchase rate कि unit sold divided by search volume, ठीक है, कितने लोगों ने सर्च किया उसमें से कितने बिक रहे हैं, that is your purchase rate. Next है प्रोडक्ट कि अगर कोई बंदा ये वेजिटेबल चॉपर सर्च कर रहा है तो इस कीवर्ड की वजह से कितने प्रोडक्ट्स आपको रिटर्न में दिखा रहा है अमेजॉन, ठीक है। तो बेसिकली कितने सर्च रिजल्ट अपीयर हो रहे हैं। ग्रेट। डीएसआर ऑब्वियसली बता चुका हूँ, डिमांड सप्लाई रेशियो बहुत डिटेल्ड में। स्पॉन्सर्ड एसिन्स ऑलरेडी पता है किन किन पे एड्स चल रहा है। क्लिक कॉन्सेंट्रेशन अभी मैंने बिल्कुल समझाया Reverse ASIN में, तो I am not going to repeat it. PPC bid already समझा दिया है, और हमारा गूगल ट्रेंड और यहाँ पे अमेजॉन ट्रेंड दोनों मैंने यहाँ पे दिखा दिए, ठीक है। तो बेसिकली keyword mining क्या कर रही है, बहुत वैसे ही क्लोजली अटैच है ये हमारे Reverse ASIN से या Product Research से। तो होता ये है कि हमें भी पता है कि बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं, लेकिन जब हम किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए रिसर्च एनालिसिस कर रहे होते हैं तो बहुत सारे पैरामीटर्स ओवरलैप होते हैं जिनको हमें ध्यान में रखना होता है to get the final result. तो इस तरीके से। Okay, the next is index checker. Index checker में ये होता है कि आप यहाँ पे अपना एसिन डालेंगे एंड उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि क्या आपका जो प्रोडक्ट है उस एसिन में इंडेक्स हो चुका है वो कीवर्ड या नहीं हुआ है। तो लेट सपोज मैं यहाँ पे जो हमारा वेजिटेबल चॉपर है पिजन का वो डाल देते हैं एंड एक काम करते हैं, इसमें हम वेजिटेबल चॉपर कीवर्ड ही यूज़ करते हैं। आप इसमें आप देखोगे तो एक्चुअली 200 तक एसिन्स ऐड कर सकते हैं। एंड अगर आपको मल्टीपल कीवर्ड्स चेक करने हैं, लेट सपोज मैं एक और डाल देता हूँ अनियन चॉपर, तो जब भी आप मल्टीपल कीवर्ड्स यूज़ करने की सोच रहे हैं index checker में, तो हमेशा याद रखिएगा नए लाइन में कीवर्ड डालिएगा, उसके आगे मत डालिएगा, ठीक है। And we click on search, तो आप देखोगे यहाँ पे कुछ डेटा पॉपुलेट हो रहा है, अभी डेटा फेच हो रहा है और ये डेटा आ चुका है। वेजिटेबल चॉपर एसिन ये है, इसमें आप पी वन देखेंगे, ऑर्गेनिक लोकेशन बेसिकली क्या है, पेज वन पे एट आ रहा है और स्पॉन्सर्ड लोकेशन अगर देखेंगे तो कि पेज वन पे वन है। एग्जैक्ट लोकेशन एट और वन ऑब्वियसली जो यहाँ पे है वही दिखा रहा है। रिजल्ट इतने आ रहे हैं, A B B A rank, search monthly, purchase rate, all this are already बता चुके हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। अब अनियन चॉपर हमने डाला था तो अनियन चॉपर में भी आप देखोगे रैंकिंग्स एंड ये सब आ चुका है। तो index checker आपको ये बता देता है कि एक्चुअली आपके जो प्रोडक्ट में अगर ये कीवर्ड है तो वो किस पोजीशन पे, उस कीवर्ड की वजह से आपकी पोजीशन क्या आ रही है, उसकी वजह से आपकी अमेजॉन ब्रांड एनालिटिक्स रैंक क्या है, उसकी वजह से सर्चेस क्या हो रही हैं, परचेज रेट क्या है। तो इस तरीके से आप ये चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। एंड नीचे अगर आप देखोगे हमने दो कीवर्ड डाला थे और, और दोनों कीवर्ड्स इंडेक्स हैं, तो ये हमें बता देता है कि इतने कीवर्ड्स इंडेक्स्ड हैं। तो इस तरीके से आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। एंड अबव ऑल अगर मान लीजिए आप अगर कोई प्रोडक्ट या उसका डेटा इंपोर्ट करना चाहते हैं किसी एक्सेल से, तो भी आप इस फीचर का यूज़ करके कर सकते हैं। ये बटन आपको दिख रहा है import from product and keyword tracker, तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। The next is my list. My list में क्या होता है कि अभी यहाँ पे ये लिस्ट एम्प्टी है, मैंने आपको Product Research के केस में दिखाया था। हम फिर से जाते हैं तो Product Research में जब हमारा वेजिटेबल चॉपर आया था तो मैंने यहाँ पे दिखाया था नीचे बटन आ रहा है ये माई लिस्ट। तो लेट सपोज अगर मुझे यहाँ पे ये प्रोडक्ट अच्छा लग रहा है, मैंने इसको यहाँ पे चेक बॉक्स पे टिक कर दिया एंड माई लिस्ट पे क्लिक कर दिया। तो इसके बाद ये जो प्रोडक्ट है आप चाहो तो इसमें क्रिएट न्यू लिस्ट भी कर सकते हो। लेट सपोज आप मल्टीपल प्रोडक्ट्स में डील कर रहे हो जहाँ पे ट्रैक करना चाहते हो कि वेजिटेबल चॉपर की मेरी ये लिस्ट है, वाटर बॉटल्स की ये है, शूज़ की ये है, तो इस तरीके से आप अपनी मल्टीपल लिस्ट बना सकते हो और ये प्रोडक्ट वहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो जब ये ऐड हो जाएगा तो आप जाके फिर माई लिस्ट में पर्टिकुलर उस प्रोडक्ट को ट्रैक कर सकते हो, एनालाइज कर सकते हो। तो in this way you can use my list feature. तो ये था complete process of SellerSprite Chrome extension. अगर आपका कोई सवाल हो या मैंने कुछ मिस कर दिया हो तो वो आप मुझसे कमेंट्स में लिखकर पूछ सकते हैं। मेरा सजेशन है आप इस टूल को डेफिनेटली ट्राई करें एंड फ्लैट थर्टी परसेंट डिस्काउंट जरूर अवेल करें for paid version. Discount link description में दिया हुआ है। और हाँ, बाकी सेलर से आगे रहना है तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep selling, keep smiling.